दोस्तों, कैसे आप लोग? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। जितने भी बच्चे यहाँ पर Railway Group D भर्ती का इंतज़ार कर रहे थे बहुत दिन से, तो उन सभी के लिए यहाँ पर खुशखबरी आ चुकी है। जैसा कि आपने सुना था कि Railway Group D भर्ती में यहाँ पर आईटीआई लागू हो गया है, तो उसको लेके एक बहुत बड़ी खबर आई है कि यहाँ पर Railway Group D में टेंथ पास बच्चे वाले भी फॉर्म भर पाएंगे, ठीक है। तो इस बात को हम बहुत अच्छे से समझेंगे कि Railway Group D की जो आने वाली 1 लाख प्लस वैकेंसी है, हाँ मैं ये बात बता देता हूँ कि Railway Group D में आपका नवंबर में 1 लाख वैकेंसी आएगा। कितना? 1 लाख वैकेंसी आएगा, जिसमें टेंथ पास वाले भी फॉर्म भर पाएंगे। वे कैसे भरेंगे ध्यान से सुनिएगा, पहले पूरा वीडियो को देखिएगा, समझिएगा तब, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आरटीआई लगाया था, ठीक है, आरटीआई का मतलब होता है राइट टू इन्फॉर्मेशन, कि Railway Group D में कितने पद खाली हैं, ठीक है। और दूसरा आरटीआई मैंने लगाया था कि क्या टेंथ पास वाले भी Railway Group D का फॉर्म भर पाएंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि कितने पद खाली हैं। तो, तो मुझे वहाँ पर नॉर्दर्न रीजन का, ठीक है, नॉर्दर्न रीजन का बताया गया कि कितने पद खाली है। तो वहाँ पर बताया गया कि जो ग्रुप सी के लिए, ठीक है, ग्रुप सी के लिए 17,975 पद खाली है और group D के लिए यहाँ जो खाली है 11,990, ठीक है। तो ये सिर्फ नॉर्दर्न रीजन में। तो टोटल जब अंदाज़ लगाया गया सभी रीजन्स को जोड़ के, तो आप देखिएगा तो 1 लाख के आसपास होगा, ठीक है, 1 लाख प्लस चले जाएंगे इस बार group D की वैकेंसी। तो इस बार group D की वैकेंसी 1 लाख प्लस निकलने वाली है। तो इसमें देखिए जो आईटीआई और सिर्फ टेंथ पास की, सिर्फ टेंथ पास फॉर्म भर पाएंगे कि नहीं, उस चीज़ को क्लियर करते हैं। अब रेलवे क्या करेगा कि ग्रुप सी में, ठीक है, या तो ग्रुप सी में टेंथ पास वाला घुसाएगा, ठीक है, जैसे कि ग्रुप सी जो मिनिस्ट्रियल पोस्ट निकलता है उसमें टेंथ पास वाले बच्चों को घुसाएगा, और group D में, ठीक है, group D में जैसा कि उसने बोल दिया था, रेल, रेलवे ने बोला था ये बात कि जो नई वैकेंसी निकलेगी 2024 में उसमें वे आईटीआई ही लेंगे, ठीक है, और जो जिन लोगों ने भी रेलवे से अप्रेंटिस किया उन्हें लिया जाएगा। रेलवे ये बात 2019 में ही बोल चुका था, ठीक है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि रेलवे में जब group D का नया नोटिफिकेशन आएगा तो रेलवे ज़रूर कोशिश करेगी कम से कम टेन परसेंट, टेन परसेंट उनके लिए दे जो सिर्फ टेंथ पास है, ठीक है, टेन परसेंट वैकेंसी का दस परसेंट भी कम से कम उनके लिए दे जो कि सिर्फ टेंथ पास है, क्योंकि टेंथ पास जो बच्चे हैं जो group D की तैयारी करते हैं वो बहुत मिडिल क्लास बच्चे सब भी ऐसे होते हैं जो कि अलेवन टेंथ पास करके अलेवन ट्वेल्व में गए हैं और वे ग्रुप, group D की तैयारी करते रहते हैं। तो इस तरीक़ा से यहाँ पर बात करें तो टेंथ पास बच्चों के लिए भी यहाँ पर निकलना चाहिए, ठीक है, टेंथ पास बच्चों के लिए भी यहाँ पर निकलना चाहिए। और यहाँ पर एक और बात मैं आपको बता देता हूँ कि Railway Group D में, ठीक है, Railway Group D के लिए जो बेस्ट बुक है, Railway Group D के लिए जो बेस्ट बुक है वो स्पीडी पब्लिकेशन का होता है। किसका? स्पीडी पब्लिकेशन का। किसके लिए? जीके के लिए, ठीक है। जीके के अंदर आपका आता है जीके, करंट अफेयर, ठीक है, जनरल साइंस, तो उसके लिए स्पीडी पब्लिकेशन का बुक खरीद लीजिए। लेकिन अगर आपको previous year question paper solve करना है तो आप किरण पब्लिकेशन का खरीद सकते हैं, या आपको रेलवे का जो आप group D के लिए खरीदेंगे तो उसके हर एक एग्जाम में काम आएगा। अगर आप इस, आप क्या बोलते हैं कि Railway Group D में सिर्फ टेंथ पास वाले लेने को लेना चाहिए, मतलब टेंथ पास वालों को भी लेना चाहिए कि नहीं, कि सिर्फ आईटीआई वालों और अप्रेंटिसशिप वालों को ही लेना चाहिए? नीचे कमेंट करके बताइएगा।